इस वक्त राज्य के लिए सबसे बड़ी खबर है और वह बड़ी खबर ranchi के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री hemant soren के आवास से आ रही है। इस वक्त देखिए हम यहाँ पर मुख्यमंत्री आवास पर हैं और यहाँ पर अभी मुख्यमंत्री hemant soren ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर राज्यसभा में jharkhand मुक्ति मोर्चा का कौन उम्मीदवार होगा इसके नाम की घोषणा कर दी है। कल से ही जब मुख्यमंत्री दिल्ली में थे, सोनिया गांधी से उन्होंने मुलाकात की और मुलाकात के बाद जब वह ranchi लौटे तो कई तरह की अटकलें लगातार चलती रही। कांग्रेस की तरफ से अलग दावे किए जाते रहे, jharkhand मुक्ति मोर्चा की तरफ से भी कई नाम सामने आते रहे, लेकिन मुख्यमंत्री hemant soren ने एक लाइन में सभी अटकलों पर विराम लगाते हुए साफ कर दिया कि राज्यसभा चुनाव में jharkhand मुक्ति मोर्चा की उम्मीदवार mahua majhi होगी। इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी संजय हैं। संजय, इसे कैसे देखा जाए?
देखिए, सबसे पहले तो mahua majhi को हम लोग बधाई देते हैं, क्योंकि इनके नाम को लेकर के हम लोग पहले भी लिखते रहे कि mahua majhi उम्मीदवारी की रेस में है। लेकिन पिछले जिस तरीके से सात आठ दिनों से उम्मीदवार के नाम को लेकर के जो चर्चा चल रही थी और ख़ास करके कांग्रेस जो jharkhand इकाई के अध्यक्ष हैं राजेश ठाकुर, वो जब दिल्ली से लौटे और एक ट्वीट उन्होंने कर दिया और उस ट्वीट के बाद जो है सियासी गलियारों में ये चर्चा होने लगी कि कोई भी हो उम्मीदवार, लेकिन गठबंधन के तरफ से कांग्रेस का उम्मीदवार होगा, कांग्रेस के पाले में जो है इस बार राज्यसभा की सीट जाएगी। लेकिन मुख्यमंत्री hemant soren ने और उनकी पार्टी ने इसी मुख्यमंत्री आवास के में जो है जब उन बैठक हुई जेएमएम का और जिसमें सभी विधायक बैठे और पार्टी के कई नेता बैठे, तो दो दिन पहले भी जेएमएम ने यह स्पष्ट कर दिया था कि चाहे कुछ भी हो जेएमएम का उम्मीदवार होगा। और आज जब मुख्यमंत्री hemant soren अपने पोर्टिको में मुख्यमंत्री आवास में जो यहाँ पे है वहाँ पे जब खड़े होकर के पत्रकारों से जब ब्रीफ करने आ रहे थे, तो उसके ठीक पहले जब इस पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब यह बात स्पष्ट हो गई कि कांग्रेस पार्टी का कोई भी नेता इसमें शामिल नहीं हो रहा है, तो उसी वक्त से यह कयास लगना शुरू हो गया था कि जेएमएम जो दावा कर रहा था उसी के अनुरूप उम्मीदवार के नाम का घोषणा होगा, यानी कि जेएमएम का उम्मीदवार होगा। और अब जबकि mahua majhi के नाम का ऐलान कर दिया गया है मुख्यमंत्री के द्वारा, तो ऐसे में अब राजनीति जो है वो अब काफ़ी दूसरे तरीके से देखने को मिलेगी सनी, क्योंकि jharkhand में जो
अब, अब क्या हो सकता है? क्या अब कांग्रेस भी अपना उम्मीदवार देगी?
देखिए यही बात है, अभी तक जो मुख्यमंत्री ने जो ब्रीफ किया पत्रकारों को, उसमें उन्होंने कहा कि जेएमएम का उम्मीदवार जो है गुरुजी से बातचीत करने के बाद mahua majhi को बनाया गया है।
mahua majhi जेएमएम के पास क्या इतना मत है कि वो mahua majhi को जिता सकते?
देखिए बिल्कुल जेएमएम के पास तीस सीटें हैं, सत्ताईस सीट चाहिए, सत्ताईस विधायक चाहिए।
अगर कांग्रेस फिर अपना उम्मीदवार देती है तो क्या कांग्रेस अपना वोट जो है पूरा कर पाएगी?
वो फिर तोड़-फोड़ की राजनीति शुरू होगी।
की राजनीति होगी, इसका मतलब जो गठबंधन की सरकार है उसमें खटास होगा।
नहीं, नहीं बिल्कुल, देखिए खटास तो अब इससे आप समझिए कि उम्मीदवारी से पहले ही जो है कि पार्टी किस पार्टी का उम्मीदवार होगा इसको लेकर के खटास तो पहले ही जेएमएम और कांग्रेस के बीच में चल रहा है। कांग्रेस के बाकायदा प्रवक्ताओं के द्वारा यानी कि कांग्रेस पार्टी के द्वारा जेएमएम को कोट करते हुए प्रेस रिलीज जारी किया गया कि भाई आंख तरेरने और ये सब मतलब इस तरीके की बातचीत शुरू हो गई थी। तो अब जबकि जेएमएम के तरफ से मुख्यमंत्री ने खुद mahua majhi को की उम्मीदवारी का ऐलान कर दिया है और जो कि स्पष्ट है कि जेएमएम के पास उतने विधायकों की संख्या है, तीस विधायक हैं जेएमएम के, तो स्पष्ट है कि mahua majhi तो राज्यसभा जा रही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन दूसरी उम्मीदवारी कांग्रेस के तरफ से होगी कि नहीं होगी वो तो वक्त बताएगा, क्योंकि जिस तरीके से jharkhand कांग्रेस के नेता और इनके जो प्रभारी हैं वो लगातार जिस तरीके से दावा कर रहे थे और कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता जिस तरीके से लॉबिंग कर रहे थे अपने लिए भी और एक दबाव बनाने की कोशिश कर रहे थे jharkhand मुक्ति मोर्चा पे, तो वो कहीं नहीं दिखा। मुख्यमंत्री जिस तरीके से जब आज प्रेस ब्रीफिंग करने भी आए तो उनके चेहरे पे कोई सिकन टाइप का चीज़ नहीं था। अब उन्होंने स्पष्ट कहा कि भाई हम दिल्ली गए थे, दिल्ली गए, सोनिया गांधी से वार्तालाप किए, उनसे मुलाकात किए और उनसे जो बातचीत हुई उसके बाद झामुमो के जो सुप्रीमो हैं यानी कि गुरुजी shibu soren, उनके से चर्चा के बाद जो है एक सहमति तक पहुंचा गया और वो सहमति mahua majhi के नाम पर हुआ। और अब चूंकि देखिए mahua majhi के नाम के ऐलान के साथ ही जो है jharkhand की राजनीति जो है वो दूसरे तर-, तरीके से अब होगी। अब कांग्रेस के तरफ से क्या स्टैंड लिया जाता है, कांग्रेस पार्टी के नेता क्या बोलते हैं, क्योंकि कांग्रेस वो कांग्रेस जेएमएम के साथ सरकार में है जिसके पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने बाकायदा ट्विटर पे सार्वजनिक किया कि कांग्रेस आ रही है और उसके बाद वो लगातार यह दावा भी करते रहे कि गठबंधन से इस बार कांग्रेस का उम्मीदवार जाएगा, लेकिन मुख्यमंत्री ने एक भी नहीं सुनी। और इसके बाद अब जबकि कांग्रेस के पास उतना विधायकों की संख्या नहीं है, उतने सदस्य नहीं है कि उसमें दूसरे उम्मीदवार।
देखिए अब अब अभी की सबसे बड़ी खबर यही है कि यहाँ ये देखिए हमारे पीछे जो मुख्यमंत्री आवास है, इसी आवास से मुख्यमंत्री hemant soren बाहर निकले और पत्रकारों को संबोधित करते हुए उन्होंने तमाम अटकलों पर विराम लगा दिया और यह साफ कर दिया कि राज्यसभा चुनाव में jharkhand मुक्ति मोर्चा की तरफ से mahua majhi उम्मीदवार होगी। mahua majhi कौन है, आपकी जहन में सवाल उठ रहा होगा या बहुत लोग जानते भी हैं। mahua majhi jharkhand मुक्ति मोर्चा की महिला मोर्चा की केंद्रीय अध्यक्ष हैं और साथ ही इससे पहले jharkhand में महिला आयोग की वह अध्यक्ष रही हैं। आ, ये आ, कहा जा सकता है कि mahua majhi बहुत करीबी रही हैं मुख्यमंत्री hemant soren और jharkhand मुक्ति मोर्चा में बहुत लंबे समय से वह जुड़ी रही हैं। अभी 2019 का जो चुनाव था उसमें वह ranchi विधानसभा सीट से चुनाव भी लड़ी थी और सिर्फ 5000 वोट के, के अंतर से वह सीपी सिंह के चुनाव से सीपी सिंह से चुनाव हारी थी। तो कहा जा माना यही जा रहा था कि 2019 के चुनाव में mahua majhi ने सीपी सिंह को भी पानी पिला दिया था और हो सकता है कि यही वजह हो कि पार्टी उन्हें जो है अभी राज्यसभा भेजने के लिए अपना उम्मीदवार बनाई हो, क्योंकि mahua majhi लेखिका हैं, साहित्यकार हैं और पढ़ने लिखने में बहुत रुचि रखती हैं। कई किताबें जो हैं वह लिख चुकी हैं। आप सबों को याद होगा कि उनका एक बोरिसाइला जो किताब था वह काफ़ी फेमस हुआ था, कई पुरस्कार भी उसे मिले थे। और अब झारखंड मुक्ति मोर्चा ने mahua majhi को उम्मीदवार बनाया है। अब क्या होगा कांग्रेस का स्टैंड, यह देखना बड़ा दिलचस्प होगा। अभी मुख्यमंत्री बस इतना कहकर वह अंदर चले गए। कांग्रेस का के, का जो सवाल पूछा गया मुख्यमंत्री hemant soren से, तो उन्होंने कुछ भी जवाब नहीं दिया। अब जवाब कांग्रेस क्या देती है, जवाब के तर, कांग्रेस के तरफ से क्या प्रतिक्रिया आती है, यह देखना बड़ा दिलचस्प होगा। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.